अब देखो, इस बात में कोई शक नहीं है कि हम सभी हैरी पॉटर फ्रेंचाइज के बहुत बड़े वाले फैन हैं। करीबन दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार ग्यारह तक हमें इस फ्रेंचाइज की सभी मूवीज देखने को मिल गई थी, जिसके करीबन पाँच साल बाद से हमें हैरी पॉटर की प्रीक्वल स्पिन ऑफ मूवीज भी देखने को मिली फैंटास्टिक बीस्ट के नाम से, जिसे ऑडियंस ने पसंद तो किया पर हैरी पॉटर के जितना नहीं। और आज करीबन बारह साल बीत चुके हैं, जिसके बाद अभी भी फैंस चाहते हैं कि हमें इस फ्रेंचाइज से कुछ ना कुछ देखने को मिले, जिसको लेकर काफी टाइम से ऐसे रूमर भी सुनने में आ रही है कि मे बी प्लेटफॉर्म काम कर रहा है Harry Potter and the Cursed Child की टीवी सीरीज के ऊपर। पर फिलहाल के लिए ये शो बन रहा है या फिर नहीं, तो ऐसी कोई भी कंफर्मेशन निकल के नहीं आई है। बट अभी हाल ही में ऐसी अपडेट भी निकल के आई है कि हैरी पॉटर की टीवी सीरीज बस कुछ इंच दूर है ऑफिशियली कंफर्म होने से, क्योंकि डेडलाइन की रिपोर्ट के हिसाब से बुक सीरीज की ऑथर जे के रोलिंग में भी इस टीवी सीरीज को प्रोड्यूस करने वाली है। और अगर उनकी ये डील प्लेटफॉर्म के साथ डन हो जाती है तो हाईली चांस है कि इस टीवी सीरीज को अपना राइटर मिलेगा, जिसके बाद से ये शो ट्रैक पर भी आ जाएगा। साथ ही इसके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि मेकर्स के माइंड में इस टीवी सीरीज को लेकर जो बेसिक आइडिया है उसके हिसाब से इस शो का हर एक सीजन फोकस करेगा हैरी पॉटर की एक बुक के ऊपर, which means सात बुक्स सात सीजन्स, यानी कि ये लोग हैरी पॉटर की मूवीज को वापस से रिक्रिएट करने वाली हैं, बट इस बार टीवी सीरीज की फॉर्म में, जिसके लिए आप में से कौन कौन वेट कर रहा है तो नीचे hashtag H P T V series comment करना मत भूलना। बाकी आगे इसके बारे में जो भी अपडेट निकल के आएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अब देखो, अगर बात करें जॉन विक के बारे में तो आप में से काफी लोग ये बात तो जानते ही हैं कि हमें जॉन विक की स्पिन ऑफ मूवी भी देखने को मिलेगी, जिसका ऑफिशियल नेम होगा Balerina, जिसमें कि हमें स्टोरी देखने को मिलेगी एक फीमेल असैसिन की, जिसे चाहिए तो बस रिवेंज, वो भी उनसे जिन्होंने उसकी फैमिली को खत्म कर दिया है। यानी कि ऐसा बोल सकती हैं कि आपको इस मूवी के अंदर लेडी जॉन विक देखने को मिलेगी, जिसका रोल प्ले कर रही हैं एना दी अरमास। हालांकि इस बार मूवी को डायरेक्शन देने वाली हैं लेन वाइजमैन, जो कि इससे पहले डाई हार्ड फोर और लूसीफर जैसी टीवी सीरीज बना चुकी हैं। जिसके बाद अगर बात करें मूवी की टाइमलाइन के बारे में, जो कि फोकस करने वाली है John Wick part three and part four के इवेंट के बीच में। अब क्योंकि यह जॉन विक की स्पिन ऑफ मूवी है तो इसीलिए आपको इसके अंदर जॉन विक का भी एक अच्छा खासा कैमियो देखने को मिलेगा, जो कि मे बी जॉन विक और Balerina के रिलेशन को भी हमें अच्छे से एक्सप्लेन कर देगा। एंड अभी हाल ही में मूवी की ऑफिशियल डेट को भी कंफर्म कर दिया गया है, जो कि होने वाली है आज से करीबन एक साल दो महीने बाद की, यानी कि सेवन्थ ऑफ जून दो हज़ार चौबीस, जिसके लिए आप में से कौन कौन वेट कर रहा है तो नीचे hashtag John Wick spin off comment करना मत भूलना। और बाकी आपको जॉन विक की प्रीक्वल सीरीज के बारे में जानना है तो ये वीडियो अच्छे से देख लेना।